जिस तरह से बेरोजगारी बढ़ी है, किसी के पास नौकरी नहीं, घर में चुला चक्की चलाने वाले लोगों, तो बिहार में डबल इंजन की सरकार है, वही जंगल राज किये हुए है, हर देख रहे हैं, नमस्कार आप देख रहें एक न्यूस 24 और मैं हूं स्वाती आपके साथ, चार अप्रेल को यानि कि कल देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी बिहार दौरे पर आ रहे हैं, पिये मोधी बिहार के जमुई से, कल चुनावी शंक नाद करेंगे, जुसको लेकर कॉंगस के बिहार प्रदीस सध्यक्ष, अखलेश प्रसाद सिंग से जो सवाल क आ गया कि पिये मोधी कल यानि कि 4 अप्रेल को बिहार दौरे पर आ रहे हैं, पिये मोधी चुनावी अभियान के शुरुआत बिहार के जमुई से करेंगे, तो इसके जवाब में अखलेश प्रसाद सिंग ने क्या कुछ कहा, आप इस वीडियो में सुनिए. पिरोजगारी बढ़ी है, किसी के पास नौकरी नहीं, घर में चुला चक्की चलाने वाले लोगों, और खास करके गरीबों के थाल से दाल और सब्जी तक गायब, उस हिस्थिती में निश्चित रूप से उनको जबाब देगा और परिवर्तन की लहर बने हैं. अभी तो बिहार में डबल इंजन की सरकार है, वही जंगल राज किये हुए हर जगह कहीं रेप का खबर छपता है, कहीं चोरी डगेती का छपता है, कहीं पूल गिल जा रहा है, एक-एक साल के अंदर, तो जंगल राज तो यह है. तो आपने सुना कॉंग्रिस के बिहार प्रदेश सध्यक्ष अखिलेश प्रसाद सिंग को, जुनसर जब आज पत्रकारों ने ये सवाल किया, कि प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी कल बिहार दौरे पर आ रहे हैं, और वो चुनावी अभियान के शुरुआत बिहार के जनता उनको आने वाले समय में जवाब देगी, जिस तरीके से उन्होंने देश की जनता और बिहार की जनता के साथ वादा खिलापी की है, जनता उन्हें करारा जवाब देगी, जिस तरीके से देश और बिहार में लगतार मेहंगाई और बिरुजगारी बढ़ रहे हैं, ज इस तरीके से बिहार में लगतार अप्राधिक मामले बढ़ रहे हैं।